Hello friends and welcome to my channel Neetu special kitchen. Friends आज हम लोग बनाएंगे रेस्टोरेंट स्टाइल chowmein. ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है और घर में बहुत ही जल्दी बन जाती है। जब भी आपके बच्चे chowmein मांगे तो आप उसे बजाय मार्केट से मंगाने के आप उसको घर में बना कर दे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग नूडल्स को उबालेंगे। इसके लिए मैंने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। जब इसमें बॉयल आ जाएगा तो हम लोग इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। अब हम लोग इसमें नूडल्स छोड़ देंगे। हम लोगों को इसे सिर्फ 80 परसेंट बॉईल करना है, मीन्स हम लोगों को 100 परसेंट नहीं करना है, नहीं तो ये आपस में चिपक जाएंगे और उस, आपकी chowmein खिली खिली नहीं बनेगी। तो हम लोग इसे पहले सबसे पहले 80 परसेंट बॉईल कर लेते हैं। ये हमारे 80 परसेंट बॉईल हो चुके हैं। अब हम लोग इसे छान लेंगे। हम लोग इसे पहले छलनी में अच्छी तरह छान लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर से हम लोग ठंडा पानी मीन्स नॉर्मल पानी चला देंगे, जिससे कि इसका कुकिंग प्रोसेस वहीं रुक जाएगा और आपकी नूडल्स उबल जाएंगे और एकदम खिले खिले बनेंगी chowmein. अब हम लोग एक चम्मच रिफाइंड इस पर डालेंगे, जिससे कि आपकी नूडल्स आपस में चिपकेंगे नहीं, और इसको रख देंगे। अब हम लोग एक वॉक लेंगे, इसमें एक चम्मच रिफाइंड डालेंगे। आप चाहे तो तेल में भी बना सकते हैं, जिस जो भी आप यूज करते हो। इसमें बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन डालेंगे। अब इसमें स्लाइस में कटा हुआ प्याज डालेंगे। ये मैंने दो प्याज ली है, आप chowmein के अकॉर्डिंग प्याज काट लें। हरी मिर्च डालेंगे और इसको हाई फ्लेम पर भूनेंगे। अब इसमें हम लोग डालेंगे बारीक कटी हुई मीन्स स्लाइस में कटी हुई गाजर, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी, और इसको हाई फ्लेम पर भूनेंगे। मतलब हम लोगों को सिर्फ इसका मॉइस्चर निकालना है, हम लोगों को सब्जियां सॉफ्ट नहीं करनी है और बहुत ज़्यादा देर तक भी नहीं भूनेंगे। इसको भूनकर हम लोग इसमें जो हमने अभी नूडल्स उबाले थे वो नूडल्स डालेंगे। अब हम लोग इसमें कुछ सॉसेज ऐड करेंगे। टमाटो केचप एक चम्मच, डेढ़ चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस। ये सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच रेड चिली सॉस और थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च। मैं इसमें रेड चिली पाउडर नहीं डाल रही हूँ, आप चाहे तो वो डाल सकते हैं, क्योंकि ये बच्चे खाएंगे मेरे घर में, तो इसलिए मैं इस, मैंने इसमें रेड चिली पाउडर नहीं डाला है। आप इसमें डालें, वो बहुत अच्छा लगता है। ऊपर से स्प्रिंग अनियन डालेंगे और इसको बहुत अच्छे तरीके से हम लोग भून लेंगे। एकदम हाई फ्लेम पर भूनेंगे, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है chowmein में। टॉस करते हुए आप इसको बहुत अच्छे तरीके से भून लें, ये बहुत टेस्टी बनती है घर में। तो लीजिए हमारी chowmein बन के रेडी है। अब ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, वो आपकी मर्जी है, वो मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैंने रेड चिली पाउडर नहीं ऐड किया है। अब हम लोग इसे सर्व करते हैं। लीजिए हमारी chowmein बन के रेडी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, घर में बहुत जल्दी बन जाती है, आपको मार्केट से लाने की।